हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों। तो आज हम एक एलईडी बल्ब रिपेयर करने वाले हैं जो कि बजाज कंपनी का एलईडी बल्ब है। ये 9 वाट का एलईडी बल्ब है। तो इस एलईडी बल्ब को हम रिपेयर करेंगे। तो रिपेयर करने से पहले देखिए हम इसको चेक करेंगे कि इसमें क्या फॉल्ट है। ये बिना फॉल्ट चेक किए ही एलईडी बल्ब को ओपन ना करें। किस तरह का फॉल्ट है उसको आप पहचानने के लिए आपको मैं ये बता रहा हूँ कि आप जब भी किसी भी एलईडी बल्ब को आप रिपेयर करने से पहले इसको चेक कर लेते हैं और जान जाते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो देखिए ये जो हमारा एलईडी बल्ब का ये होल्डर है, ये सीरीज बोर्ड का होल्डर है। तो इससे सबसे पहले देखिए इसमें लगा लेते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं कि इसमें क्या दिक्कत है। तो ये देखिए हम इसमें लगाने के बाद में यहाँ पे क्या है, ये पूरी तरह से ये डेड है। तो डेड एलईडी बल्ब है। अगर इसमें हमारा जो दोस्त लोग बोलते हैं कि इसमें हमारा एसी कनेक्शन नहीं है, तो हम इसमें एसी कनेक्शन भी इसमें है, इसको हम चेक करके भी बता देते हैं कि इसमें हमारा ये जल रहा है। देखिए एक अच्छा वाला एलईडी बल्ब लिया और इसमें हमने लगाया तो ये जल रहा है। तो क्या करते हैं, हम इसी को दोबारा लगाते हैं। देखिए बिना स्किप किए ही वीडियो आपको दिखा रहे हैं। तो देखिए यहाँ जब हम लगाते हैं तो इसमें क्या होता है, नहीं जलता है। तो नहीं जलने का रीज़न क्या है, ये डेड कंडीशन है। तो डेड कंडीशन का जो एलईडी बल्ब आता है किसी भी कंपनी का है, देख सकते हैं। तो इसको किसी तरह से आपको रिपेयर करके ही जाना है आपको। और हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा दोस्तों, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लीजिएगा, ताकि इस तरह का वीडियो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिलते रहेगा दोस्तों। तो चलिए मैं आज इसको रिपेयर करके दिखाता हूँ आपको कि किस तरह का एलईडी बल्ब में फॉल्ट होता है। तो सबसे पहले इसका डिफ्यूज़र को ओपन कर लेते हैं ताकि हमें चेक करने में आसानी हो। तो इसमें जो है यहाँ पे देखिए किसी भी तरह का, देखिए इसमें एम सी पी सी में देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा एक ख़राब दिखाई नहीं दे रहा है, काला दिखाई नहीं दे रहा है। तो इससे सबसे पहले क्या करेंगे, हम इसके वोल्टेज में आउटपुट में चेक करेंगे क्या इसमें वोल्टेज आउटपुट कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो इसको क्या कर लेते हैं, यहाँ पे हम लगा लेते हैं। उसके बाद में हम मल्टीमीटर लेंगे। देखिए मल्टीमीटर को हमने 200 के रेंज में सेट कर लिया, डीसी के रेंज में। और उसके बाद में क्या करना है आपको, इसमें plus minus output voltage check करना है हमें। तो देखिए इसमें जब 80 से 100 से के बीच में कम से कम इसमें वोल्टेज आना चाहिए। तो देखिए हमारा वोल्टेज आउटपुट करता होगा। और जब इसमें किसी भी तरह का वोल्टेज आउटपुट नहीं करेगा तो क्या होगा, हमारा ड्राइवर सर्किट से फॉल्ट है। तो देखिए हम इसमें लगाने के बाद में क्या करते हैं, देखिए हमारा वोल्टेज आउटपुट नहीं बता रहा है। तो इसमें क्या है, हमारा ड्राइवर सर्किट से फॉल्ट हमें बता रहा है। इस एम सी पी सी बी में हमारा वोल्टेज अभी तक आउटपुट नहीं आ रहा है। तो इसी कारण से देखिए हम इसको आउटपुट में वोल्टेज नहीं है तो इसका सर्किट को हमें ओपन करना पड़ेगा। तो इस सर्किट को ओपन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखिए इसको हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद में आपको दिखाएंगे कि इसमें क्या से समस्या है। तो सबसे पहले इस दोनों टर्मिनल को हमें डिसोल्डिंग करना पड़ेगा।
इस तरह से डिसोल्डिंग करना पड़ेगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो है आपको यहाँ से आपको बाहर निकाल लेना है। इस तरह का फॉल्ट होता है डेड कंडीशन में, तो क्या करना है आपको इसी तरह से रिपेयरिंग करना है स्टेप बाय स्टेप। तो ये जो है देखिए, ये हमारा सर्किट जो है यहाँ पे इसको बाहर निकालना पड़ेगा हमें। इसमें क्या फॉल्ट है इसको देखना पड़ेगा चेक करके। तो सबसे पहले इस दोनों टर्मिनल को आपको सोल्डिंग आयरन की सहायता से इसको गर्म करके निकालना पड़ेगा हमें, तभी जाके हमें कंफर्म हो पाएगा कि हमारा क्या प्रॉब्लम है एक्चुअल में। देखिए इस तरह से निकल गया। देखिए ऐसा निकलने के बाद में यहाँ पे क्या फॉल्ट होता है इसको हम चेक करके दिखाते हैं आपको क्या इसमें फॉल्ट है। तो दोनों टर्मिनल को देखिए, ये निकलने के बाद में देख लीजिए इस तरह से। तो ये जो ड्राइवर सर्किट का जो फॉल्ट है इसको करते हैं थोड़ा सा साइड में, और यहाँ पे डायरेक्ट हम इसको क्या कर लेते हैं, इसको प्लस माइनस में सोल्डिंग कर लेते हैं, ताकि जब भी इसमें अगर हमारा वोल्टेज सही हो जाता है, आउटपुट होता है, तो ये जलने लगेगा। अगर हमारा एम सी पी सी बी अभी तक सही है, अगर ख़राब दिखाई देता है तो आप चेंज कर सकते हैं, अगर नहीं है तो इसी तरह से कर सकते हैं टेस्टिंग। तो देखिए इसी तरह से करने के बाद में हम इसमें देखेंगे कि इसमें क्या फॉल्ट है। तो सबसे पहले देखिए इस वायर में आने वाले देखिए कनेक्शन को हमें चेक करना पड़ेगा। तो देखिए इसमें सबसे पहले क्या करना है, इसमें जो देख लीजिए इस तरह से, तो क्या इसका फ्यूज हमारा सही है या नहीं है। तो कहाँ पे लगा है, यहाँ पे है, और इसमें एक फ्यूजेबल रेजिस्टेंस है। तो फ्यूजेबल रेजिस्टेंस को हमने चेक करने के लिए क्या करते हैं, मल्टीमीटर को लेके आते हैं कंटिन्यूटी के मोड में, और इसको चेक करते हैं क्या ये हमारा फ्यूजेबल रेजिस्टेंस हमारा सही बता रहा है या नहीं बता रहा है। तो यहाँ पे हमारा बीप साउंड सुनाई दे रहा है और यहाँ पे रीडिंग शो कर रहा है, इसका मतलब ये सही है। तो चलिए हम इसको यहाँ पे सोल्ड, यहाँ पे कनेक्शन दे के देखते हैं क्या ये हमारा वायर में कहीं डिसोल्डिंग प्रॉब्लम हो सकता है इसका रीजन। तो इसको देते हैं अब यहाँ पे इस तरह से ये कनेक्शन देते हैं हम, यहाँ पे एक कनेक्शन यहाँ लगाते हैं और दूसरा कनेक्शन यहाँ लगाते हैं। उसके बाद में यहाँ पे लगाते हैं इसका पॉइंट को हम बिजली में। देखिए तब अब अगर आपका इसमें होगा जो, तो ये जलने लगेगा। तो अभी भी नहीं जला है, तो इसका मतलब क्या हो सकता है, तो इसका कैपेसिटर को डिस्चार्ज कर लेते हैं। तो चलिए इसको हम चेक करके देखते हैं कि इसमें क्या और समस्या है जो इसमें हमारा आउटपुट नहीं कर रहा है। तो इस कंपोनेंट में जो लगे हैं इसमें देखिए ये जो पीएफ यहाँ पे देखिए लगा है और यहाँ पे देखिए ये कैपेसिटर लगा हुआ है। तो इस कैपेसिटर को सबसे पहले हम क्या करते हैं, थोड़ा थोड़ा इसमें डिसोल्डिंग कर लेते हैं ताकि इसमें अगर किसी भी तरह का इसमें लूज कॉन्टेक्ट हुआ होता है तो क्या है ये हमारा ख़राब होता है। तो इसमें भी देखिए ये यहाँ पे इसका जो ये कवर भी निकल चुका है, हमने यहाँ पे इस तरह से निकाले हुए हैं, देख सकते हैं ये ख़राब हो चुका है। ये छोटा छोटा करके इसका जो कवर है वो टूट चुका है, देख से ऐसा। तो चलिए इसको क्या करते हैं, ये जो हीट हुआ है तो हीट होने के कारण से भी ये प्रॉब्लम होता है। तो इसको हम थोड़ा थोड़ा डिसोल्डिंग भी कर लेते हैं। सबसे पहले इस तरह से कंडीशन आता है तो देखिए इस तरह से ये रिपेयरिंग बल्ब है, क्योंकि रिपेयरिंग बल्ब में इसी तरह से भी फॉल्ट होता है, डेड कंडीशन हो या किसी भी कंडीशन का एलईडी बल्ब हो। तो देखिए इसमें दोबारा हम कनेक्शन लगा के देखते हैं क्या ये हमारा एक कनेक्शन हमारे यहाँ पे लग जाएगा एक, और दूसरा कनेक्शन यहाँ पे लग जाएगा। तो हम इसको देखते हैं लगा के अब कि क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो देखिए यहाँ पे हमने सोल्डिंग करने के बाद में देखिए यहाँ पे हमारा ब्लिंक करके यहाँ पे हमारा फिक्स हो चुका है, अब जल चुका है, देख लीजिए। अब यहाँ पे बस इतना ही सा फॉल्ट है, बस इसमें हीट होने के बाद में ये लूज कॉन्टेक्ट हो जाता है। तो क्या होता है हमारा यहाँ पे इस तरह से प्रॉब्लम आने लगता है। जब रिपेयरिंग बल्ब होता है तो क्या होता है, अब जब इसमें सोल्डिंग करते हैं तो अच्छी तरीक़ा से सोल्डिंग नहीं होता है, या फिर किसी भी तरह का इसमें समस्या हो जाता है जो हीट होने के बाद में ये समस्या आने लगा था। तो ये जो हमारा ये कैपेसिटर को हमने यहाँ पे सोल्डिंग किए, थोड़ा सा इसमें स्कैन किए कि इसमें क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। तो देखिए जब भी इसमें आउटपुट आपका वोल्टेज आउटपुट डीसी में देखिए चेक कीजिएगा, यहाँ पे सब आउटपुट आ रहा है तो क्या हुआ, इसी से आपका रिलेटेड होता है फॉल्ट। तो ये जो कैपेसिटर होता है किसी भी एलईडी बल्ब का आप देखिएगा, ये छोटा वाला जो कैपेसिटर होता है इससे आपको दिक्कत होता है जब यहाँ तक आपका वोल्टेज आउटपुट मिल जाता है तो। और ये जो कैपेसिटर आपका लीक नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं होता है, आपको यहीं से फॉल्ट होता है। तो इसी फॉल्ट को आप देखिएगा, इसी कैपेसिटर को आपको चेंज करके भी देखना होगा, तो आपका ये एलईडी बल्ब रिपेयर हो जाता है। अब ये एमसीपीसी भी अगर ख़राब होता तो नहीं चलता, अगर ये सही है तो इसको भी आप पहले आपको देख लेना चाहिए कि ये एमसीपीसी भी सही है या ख़राब है। अगर आपके पास में ख़राब नज़र आता है, यहाँ जला जला दिखा देता है तो, तो इसको आप चेंज कर दीजिएगा। तो देखिए हम फिर से इसको लगा के देखते हैं, अगर ये हमारा जलता है दोबारा तो सही है, अन्यथा हम इसको तो देखिए ये ब्लिंक कर रहा है। ब्लिंक करने का कारण देखिए यहाँ पे इसी कैपेसिटर का ये डिस्चार्ज हो जाता है तो क्या होता है, इसी प्रॉब्लम होता है। देखिए इसी रीज़न है कि ये हमारा कैपेसिटर हमारा यहीं पे वीक कर रहा है। तो इस कैपेसिटर को हमें चेंज करना ही पड़ेगा ताकि ये हमें ये प्रॉब्लम से सॉल्व हो सके। ये हमारा ब्लिंक करने का जो रीज़न होता है दो ही जगह से होता है। एक हमारा एमसीपीसीबी ख़राब होता है तो ब्लिंक करता है, या फिर हमारा ये कैपेसिटर हमारा ख़राब होता है तो भी हमारा ब्लिंक करता है। पर देखिए ये अब थोड़ा टाइम ये ब्लिंक होके ये हमारा जलने लगा है। अब ये जलते रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा, जब जलने लगेगा अब तो जलते रहेगा। और जब ये लाइट चले जाने के बाद में थोड़ा सा ये डिस्टर्ब हो सकता है, इसके लिए देखिए हम दोबारा इसको लाइट जाने के बाद में देखिए हम इसको निकाले फिर से और इसको फिर से लगाते हैं, क्या ये हमारा तुरंत ये जलता है या नहीं। तो देखिए ये थोड़ा टाइम ये ब्लिंक कर रहा है, तो ब्लिंक कर रहा है, देखिए अब कितना टाइम ये जलने लगेगा। देखिए हम इसी तरह से इसको छोड़ देते हैं, आप देखते रहिएगा इसको कि किस तरह से ये फॉल्ट को फाइंड में आपको इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर ये कैपेसिटर आपका चेंज कर देते हैं तो ये तुरंत ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। पर देखिए कितने टाइम में ये जल पाता है। तो हम इसको लगा दिए हैं बोर्ड में, ये हमारा चल रहा है कनेक्शन, देख सकते हैं। जब ये कैपेसिटर अगर आपका फुल चार्ज होके ये आपको ये वोल्टेज नहीं बराबर पास करेगा तो तब तक ये नहीं जलेगा, इसी तरह से ब्लिंक करते रहेगा। तो ये जो है आपका इसी तरह से होते रहेगा। तो इसका जो रीज़न है यही है। देखिए अब ये जल गया, अब फिर से ये डिस्चार्ज होने लगा है। देखिए अब ये जलने लगा है। देखिए तो इस तरह से देखिए ये जल रहा है, फिर आपका ब्लिंक कर रहा है। इस तरह का ये लूज कांटेक्ट होता है तभी ये प्रॉब्लम आ जाता है। और जब इसका कैपेसिटर ही जब हीट होता है और हीट होने के बाद में क्या होता है कि ये आपका अच्छी तरीक़ा से ये नहीं होता है तो भी ये प्रॉब्लम आता है। इसमें जो लगा था 4.7 यूएफ का, देखिए इसमें कैपेसिटर लगा हुआ था। तो देखिए हम इसमें कैपेसिटर किस तरह से होता है, छोटा-छोटा कैपेसिटर होता है, तो उस कैपेसिटर को आप चेंज भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है। तो देखिए यहाँ पे दो कैपेसिटर लगे हुए हैं इस तरह से एलईडी बल्ब में, तो इसमें 2.2 यूएफ का कैपेसिटर लगा है। तो इसका क्या होगा आपका 4.7 यूएफ का इसमें कैपेसिटर लगा हुआ था इसमें, तो इसी को ही निकाल के लगा देते हैं। पर इसमें देखिए दो कैपेसिटर है, इसमें एक ही नंबर का, दो कैपेसिटर की जगह में एक ही नंबर का था।
तो इसको हम नहीं लगा सकते हैं क्योंकि इसमें दो है। तो इसको लगाते हैं तो अगर इसमें सीरीज कनेक्शन करके लगा सकते हैं, पर सीरीज कनेक्शन लगाने का जगह जो है एक ही दिया हुआ है, तो इसको हम नहीं लगाते हैं। हम इसमें इसी नंबर का लगा देंगे, पर इसमें जो फॉल्ट होता है बस इसी कैपेसिटर का ही फॉल्ट होता है। तो चलिए हम इसको दोबारा इसे किए, तो अब दोबारा इसको लगा के देखते हैं क्या ये हमारा जलता है या नहीं जलता है। जो प्रॉब्लम है वही दिखाएंगे। तो देखिए ये जल गया अभी। तो इसी तरह से ये चार्ज होगा और जब इसमें कंटिन्यू ये लगातार वोल्टेज को सही मात्रा में देने आउटपुट करने लगेगा तो ये जलते रहेगा। जब तक इसका बैलेंस अब ख़राब होने लगेगा तो ये ब्लिंक करने लगेगा। तो इसी तरह से आप भी चेक कर पाएंगे और इसी कैपेसिटर को आप चेंज कर देंगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, जबकि ये आपका बाकी चीज़ सही होगा। तो तो I hope दोस्तों इस वीडियो से आपको ज़रूर कुछ सीखने को मिला ही होगा दोस्तों। तो इस वीडियो को आपके यार दोस्तों फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कीजिएगा दोस्तों, और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और इसी तरह का चैनल के नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे आपको जल्दी नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का अपना ख्याल रखिएगा दोस्तों। धन्यवाद।